हेलो फ्रेंड्स 370 टेक चैनल में आपका स्वागत है तो आज जैसे कि आप सब लोग जानते हैं कि MIUI में MI के हर फोन में MIUI होती है तो आप उसके अंदर इंटरनेट के स्पीड वगरा देख सकते हैं इंटरनेट के स्पीड मेजर कर सकते हैं वहाँ पर आपको इस एरिया में नेटवर्क के साथ में यहाँ आपको स्पीड दिखाई दे जाती है लेकिन MI के जो MI का एवन है वो स्टॉक एंडरोड पर रंड करता है इसलिए यहाँ पर आपको इसके स्पीड वाला फीचर नहीं मिलता है तो मैं आपको आपको आप दता हूंग कि आप कैसे अपने MI स्पीड वाला फीचर डाल सकती है तो उसके लिए आपको सबसे पहले कुछ नहीं करना है सिंपल स्टेप्स हैं सबसे पहले तो आपको प्ले स्टोर खोलना है तो प्ले स्टोर खोलके आपको बस यहाँ पर टाइप करना है internet एंटरनेटव स्पीड मीटर्टर यहां पे सर्फ कर देन है और आपको यह व Ал intent यह जू डायनेमिक एप की तरफ से दू टुनेनेट का स्पीड मीटर्बेक यह तो दजनकी कम क्त में नामें dynamic apps developer का नाम है और इसका नाम है internet speed meter light तो आपको ये इंस्टाल करना है इसका size है 1.01 MB मेरे थोड़े यहां पर net slow चल रहा है चलिए इसे डून डूने दीजिए तो यहां पर इसे open कीजिए जैसा आपके आप सब्लक देख सकते हैं open होने के साथ ही आपको date के हिसाब से बताएगा कि किस date पे आपको mobile में कितना data यूज हुआ है wifi में कितना data यूज है date के हिसाब से पूरा और ये मन्तली भी बताएगा को कि total आपके इस month कितना data यूज हो चुक है है तो आप देख सकते हैं ऊपर आपकी यहां पे यहां पर यहां पर यह आपको यह यह आ पर आ गया ओकर आपके ज़ेशन में आपको शो कर रहा है यहां और आपको आपको क्या खुल्सलिम्साइब और यह यह फिर दो नहीं दूट नहीं ठेडरहते हैं यहां पर फ्राइबाएब और आप तो इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत दन्यवाद अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजेगा मेरे चैनल को सुस्क्राइब कीजिगा अपने फ्रेंड्स में वीडियो जुरूर शेयर कीजेगा थेंक यू झाल marching बहुत कीजेगा थीडियो आपका थ्रेंच वीडियो में वीडियो में यह हो सकति Σंब इस अपको याद्स प्高 पाझताबड़ कीजेगा में वीडियो